अगर आप अपने फाइनांस को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपके हालात आपके कंट्रोल में नहीं है बहुत से लोग उधारी में जी रहे हैं वो लोग अपना रेंट पेकर पाने में असफल हैं और एक इंसेक्योर जॉब का पार्ट हैं हाला कि वो लोग लग भग 30 साल के हो चुके हैं लेकिन अभी भी किराय के घर में रह रहे हैं और अपना खुद का घर लेने का सपना देखते हैं 2008 की एकनॉमिक क्राइसिस के बाद इस जनरेशन के लिए चीजें और ज्यादा मुश्किल हो गई हैं कई लोगों के लिए financial security को खत्म करना एक सपना बनकर रह गया है अगर आप भी उनी लोगों में से एक हैं तो परिशान होने की जरूरत नहीं है आप इस बुक को पढ़के जान पाएंगी कि किस तरह लेकिकाने भी खुद इन problems को face किया है और किस प्रकार उन्होंने खुद को इस सब से बाहर निकाला है इस समरी को पढ़कर आपको समझ आएगा कि किस तरह से आप भी अपने पैसों की problem के साथ deal कर सकते हैं इसके अलावा आप जानेंगे कि किस तरह Instagram हमारी financial problem को बढ़ा सकता है क्यों किराय के घर में भी आपको अपने घर जैसा अनुभव करना चाहिए और economical life के साथ किस तरह से आप अपने दोस्तों और परिवार के और करीब जा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं कुछ लोग होते हैं जो हिचकी चाहट की वज़़से ATM पर अपना bank balance भी नहीं चेक कर पाते हैं ज्यादतर ऐसे लोग वो होते हैं जिनके पास पैसे तो होते हैं लेकिन वो खर्च भी बहुत जल्दी हो जाते हैं जिसकी वज़से bank balance जीरो रह जाता है ऐसे लोगों को बार बार bank से warning वाले letters आते हैं और ऐसे सिर्फ चुनिंदा लोग नहीं हैं बहुत से लोग हैं जिनके हालात ऐसे हैं तो अगर आपका finance भी एक mess बन चुका है तो कोई problem नहीं है कई बार ऐसा होता है कि financial knowledge ना होने की वज़ा से लोगों को पैसे के मामले में काफी disadvantage होता है financial knowledge ना होने के पीछे financial education ना मिल पाना एक बहुत बड़ी वज़ा है बात करें United Kingdom की तो वहाँ पर school में financial education का कोई रोल ही नहीं है तो जब कोई student पढ़ाई या फिर job के लिए घर से बाहर निकलता है तो उसको savings वा finance से जुड़ी हुई चीजों की बिलकुल knowledge नहीं होती बात करें लेकिका की तो उनके school में भी finance के बारे में सिर्फ एक बार बात हुई थी वो भी किसी और subject को लेकर Students को financial education देना parents के उपर छोड़ दिया जाता है और इसको एक lottery की तरह देखा जा सकता है क्योंकि सारे students एक अमीर घर में पैदा नहीं होते हैं तो इस वज़े से उनके parents उनको सही financial education नहीं दे सकते हैं कि किस प्रकार से पैसों का सही use होता है कई बार तो लोग अच्छी financial condition की वज़े से भी परिशानी में आ जाते हैं United Kingdom में तो situation काफी खराब है वहां की government ने उन protection को हटा दिया जो की job security और salary बढ़ाने की guarantee देते थे Financial insecurity किसी individual के fail होने से बड़ी problem है 2019 में United Kingdom में एक परिवार की income मात्र 15,400 पाउंड रह गई थी हाला कि वहां पर लोग holiday, cloth और शौक्या चीज़ों पर ज्यादा खर्श करते हैं लेकिन फिर भी financial insecurity वहां पर एक बड़ी problem है इसको ठीक करने के लिए बहुत सारे steps लिए जा सकते हैं लेकिन ये समझना भी गलत है कि आपकी financial situation आपकी गलतियों का नतीजा है जब बात आती है पैसे की problem की तो शर्म भी उसके साथ साथ चलती है हम सभी के according एक happy family वही है जिसमें पती-पत्नी जौब करते हों उनके दो बच्चे हो और उनका एक अच्छा सा अपना घर हो मान लीजे कभी उस family में से एक इनसान ने ज्यादा खर्चा कर दिया और उस खर्च के बारे में उसने घर में किसी को बताया भी नहीं लेकिन कुछ समय बाद उस एक्स्ट्रा खर्चे की वज़े से घर की financial security डिस्टरब होने लगी ये बहुत common situation है ऐसी situation में वो इनसान silence को अपना साथ ही बना लेगा और silence के साथ उसको शर्म का भी एहसास होने लगेगा हर टाइम उसके दिमाग में पैसे की वज़े से tension बनी रहेगी जब भी उसको बैंक की तरफ से call आएगा वो उस call को पिक करने में भी हिचकिचाएगा जब आप खुद को शर्म की वज़े से किसी ऐसी खराब situation में डाल लेते हैं तो आप कोई action भी नहीं ले पाते हैं बात करें लेकिका की तो 21 साल की उम्र में उनके पिता की death हो गई पिता की तरफ से उनको security के तौर पर 10,000 pound मिले पैसे बचाने की जगा उन पैसों से लेकिका ने एक holiday enjoy किया लेकिन जब वो पैसे खत्म हुए तो उनको अंदर ही अंदर शर्म का एहसास हुआ कि जो पैसे उनको बचाने चाहिए थे उनको उन्होंने एक holiday के लिए खर्च कर दिया तो जब भी आपको financial problem आए तो सबसे अच्छी चीज़ है कि आप उसके लिए उत्तरदाई रहें क्योंकि ऐसा करने के बाद ही आप ऐसी situation को अच्छे से deal कर पाएंगे अपनी गलतियों को मान लेने का मतलब ये नहीं है कि आप हार गए बलकि ऐसा करने से आप silence और शर्म से बाहर निकल कर उस situation को ठीक करने के लिए कुछ action ले सकेंगे अगर लेखीका ने अपने उस खराब financial decision को accept कर लिया होता तो शायद उनको इतना शर्मशार महसूस ना हुआ होता जब आप किसी चीज के बारे में गिल्टी होते हैं तो आपका मन होता है कि सबसे दूर क्यों न चले जाएं लेकिन अपनी mistakes को accept करने से शर्म कम हो जाती है अगर आपको लगता है कि सोशल मीडिया की वज़े से पैसों की समस्या हो रही है तो फिर एक स्टेप पीछे लेकर अपने finance को control करिये जब आपकी financial condition सही नहीं होती तो सोशल मीडिया पे समय invest करना भी मुश्किल होता है क्योंकि सोशल मीडिया पर मौजूद लोगों की perfect life देख कर आपको और भी ज्यादा बुरा फील होगा और इससे शायद आपकी financial situation और ज्यादा खराब हो जाए जब लेकि का maternity leave पर थी तब उन्होंने अपना काफी समय सोशल मीडिया पर invest किया वहाँ पर उन्होंने कई तरह के अलग-अलग interior design वाले घर देखे और उन्हें देखने के बाद उनका मन भी हुआ कि वो अपने घर को रेनोवेट करें हाला कि वो पहले से ही खराब financial condition में थी लेकिन इसके बावजुद उन्होंने घर को रेनोवेट करने पर पैसा खर्च किया हाला कि रेनोवेट होने के बाद उनका घर बिलकुल वैसे ही लगने लगा जैसे उनकी इच्छा थी लेकिन इसके लिए उनको बहुत सारे पैसे उधार लेने पड़े ऐसा असल में क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सोचल मीडिया पर वो सब चीज़ें देखने के बाद लेकिका को लगा कि उनकी स्टैंडर्ट काफी कम है और उसको उपर ले जाने के लिए उन्होंने ये सब किया वैसे इस बहेविर को अवाइट करने के बहुत सारे तरीके हैं सबसे पहली चीज कि कुछ रियल करें और दूसरे लोगों की लाइफ की इमेज से दूर रहें कुछ ऐसा करने की कोशिश करें जिसमें इंटरनेट इन्वाल्व ना हो और दूसरी बात जब अपनी लाइफ को किसी के साथ कमपैर करें तो अपने आप से सवाल करें कि उसके जैसे लाइफ जीने के लिए क्या आप अपने पास मौजूद चीजों को साक्रिफाइस करने को तयार हैं क्या आप अपने दोस्तों और पईवार को छोड़ देंगे उमीद है कि खुद से ये सवाल करने के बाद आपको अपना जवाब मिल जाएगा याद रखें कि ओनलाइन मौजूद ज्यादतर चीजें एक इल्यूजन है इल्यूजन यानि की ब्रह्म सोचल मीडिया पर दिखाई गई परफेक्ट चीजें बहुत कम ही परफेक्ट होती हैं याद रखें हम वही देखते हैं जो लोग हमें दिखाना चाहते हैं आपको एक शौक कर देने वाला स्टेस्टिक्स बताते हैं युनाइटिट किंडम में 64% लोग जो फैनाशल प्रॉब्लम से परिशान हैं वो महिलाएं हैं हो सकता है ऐसा इसलिए हो क्योंकि महिलाओं को ज्यादा सालरी वाली नौकरी नहीं मिलती या शायद इसलिए क्योंकि फैमिली के प्रती उनकी कमिट्मेंट ज्यादा होती है वजह जो भी हो ये बात तो साफ है कि पैसे के मामले में जेन्डर डिस्पारिटी है बात करें जेन्डर पे गैप की यानि कि महिलाओं और पुरुषों को मिलने वाली सालरी की गैप की तो बीते सालों में इसमें कोई खास इंप्रूव्मेंट नहीं हुआ है ऐसा इसलिए क्योंकि इस फील्ड में ट्रांस्परेंसी की कमी है बहुत सारी वर्क प्लेस पर एंप्लॉईज अपनी सालरी के बारे में खुल कर डिसकस भी नहीं कर सकते ऐसे सिचुएशन में ये पता करपाना बहुत मुश्किल है कि महिलाओं पुरुष से ज्यादा कमा रही है या कम United Kingdom में तो और भी ज्यादा प्रॉब्लम है उनकी यहाँ एक पिंक टैक्स होता है जिसकी वज़े से किसी भी प्रॉडक्ट के लिए महिलाओं को पुरुषों से ज्यादा पे करना पड़ता है महिलाओं की financial condition पर तब और प्रेशर बढ़ता है जब वो मा बनती है United Kingdom में maternity leave पर payment इतनी low है कि बहुत सी महिलाओं गरीबी में चली जाती है मा बनने के बाद कपड़े और खाने पर खर्श तो बढ़ता ही है साथ ही महिलाओं के career पर भी संदेह बढ़ जाता है जब वो काम पर लौटती हैं तो part-time job या फिर flexible time की demand करती हैं तो उनको ना कर दिया जाता है figures के according हर साल 54,000 महिलाएं pregnancy की वज़र से अपनी job खो देती हैं कई companies तो ऐसी महिलाओं को job ही नहीं देती जो pregnancy के करीब होती है 44% महिलाओं का कहना है कि pregnancy के बाद उनकी salary कम कर दी गई है अभी 2021 है और कुछ खास बदलाव नहीं हुआ है हमसे पहली वाली generation के लिए अपना घर ले पाना काफी आसान था लेकिन आने वाले समय में ये एक impossible काम बन कर रह जाएगा अगर आप किराए के घर पर रहते हैं तो आपको पता होगा कि अपना खुद का घर ना होने पर कितनी परिशानियों का सामना करना पड़ता है किराए के घर में आप अपने according कुछ नहीं कर सकते बात कर United Kingdom की तो वहाँ पर उनकी total population का one-fifth part किराए के घर में रहता है और दिन प्रति दिन ये नंबर पढ़ता भी जा रहा है अगर आप किसी अच्छे घर से नहीं है या फिर अगर आपने शुरू से ही अपने खुद के घर के लिए पैसे नहीं सेव किये हैं तो आपका अपना खुद का घर ले पाना लगभग impossible है आखिर United Kingdom में एक प्रॉब्लम आई क्यों? मारकरट Thatcher जब United Kingdom की प्राइम मिनिस्टर बनी तब उनका टागेट ये था कि सभी को उनका खुद का घर दिलाया जाए और इसी कारण से उस समय United Kingdom में किराय के घर में रहना और भी महगा हो गया जिससे सब यही चाहने लगे कि उनका भी अपना खुद का घर हो और आज भी कंडिशन कुछ वैसी ही है आज भी अपनी खुद की प्रॉपटी होना एक बहुत ज़रूरी चीज है लेकिन खुद की प्रॉपटी खरीद कर उस पर घर बना कर उनको किराय पर देने की वज़े से किराय के घर में रहना और महगा हो गया है इसी वज़े से जो लोग किराय पर रहते हैं वो कभी अपने खुद के घर के लिए पैसे सेव नहीं कर पाते क्योंकि उनका ज्यादा तर पैसा घर का किराया देने में ही निकल जाता है इसलिए आने वाली जनरेशन के लिए अपना घर ले पाना काफी मुश्किल हो गया है तो ये समय है अपने decisions को reconsider करने का क्योंकि आप अपना आधा जीवन तो किराय के घर में ही बिता देते हैं ग्रिलो ने अपनी पुक Home, Rented Sweet Home में कहा कि कोशिश करें कि आप अपने किराय के घर को इस तरह बना लें कि वहीं पर आपको अपना घर जैसा एहसास हो उस किराय के घर को अपनी सोच के अकॉर्डिन डेवलाप करें हाला कि उनका मानना है कि Rented House को लेकर Government की Policy में पदलाव आना चाहिए Financial Difficulty से निकलने के लिए जरूरी है कि आप अपने लिए Concrete यानि की पक्के गोल सेट करें जब आपकी Financial Condition ठीक नहीं होती तो उस Situation से निकलना आपको काफी मुश्किल का काम नजर आता है और उस खराब Situation से निकलने के लिए जिस चीज की जरूरत सबसे ज्यादा है वो है Clarity Clarity को हासल करने का सबसे आसान तरीका है कि आप अपने लिए Goals सेट करें ऐसे Goals जिसके बारे में सोच कर भी आपको Happiness मिलती हो अपने आप से सवाल करना बहुत जरूरी है कि कौन सी चीज आपको खुशी प्रदान करती है मान लीजे कि आप अपने किसी दोस्त के यहां गए और वहां आपने कुछ ऐसा फरनिचर देखा जो आपको काफी पसंद आ गया और उस फरनिचर की मदद से घर भी आलिशान लगता है हाला कि अभी आपके पास उतने पैसे नहीं है कि आप उसको खरीद सकें लिकिन अपने दोस्त की बराबरी के लिए आप कहीं से उधार लेकर वो फरनिचर खरीद लेते हैं कुछ दिन बाद आपको एहसास होगा कि उस फरनिचर की खरीद से आने वाली खुशी कहीं गायब हो गई और उसकी वज़े से जो आपने उधार लिया था वो आपको परिशान किये जा रहा है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि एक समय पर जो चीज आपको लग रही थी कि आपको सबसे ज्यादा खुशी देगी वो आपके लिए उतनी अच्छी साबित नहीं हुई इसलिए जरूरी है कि आप राइट गोल्स सेट करें बात करें लेखिका की तो उनके लिए हर गोल अलग अलग प्रकार की हैपनेस लेके आता था उनका एक गोल था कि वो अपना खुद का घर खरीद सकें जहां उनके बच्चे खुल के enjoy कर सकें और वो अपने दोस्तों को invite करके उनके साथ quality time बिता सकें जब आप अपने लिए एक बड़ा गोल्स सेट कर लेते हैं तो उसको अचीव करने के लिए आप छोटे छोटे गोल्स की और देखते हैं और उनको पूरा करने के बारे में सोचते हैं अपना गोल अचीव करने के लिए आप छोटी छोटी चीजों में पैसे बचाने की कोशिश करेंगे अपने finance को अच्छे से review करें और फिर उसके according budget बनाएं अगर आप अपने financial target को अचीव करना चाहते हैं तो आपको ये clear होना चाहिए कि आपके goals क्या हैं और उसको अचीव करने के लिए आप कैसे छोटे-छोटे steps लेंगे गोल अचीव करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने finance यानि की पैसों का सही use करें और इसके लिए आपको एक systematic budget की ज़रूरत होगी सबसे पहले ये पता करिए कि आप पैसा खर्च किस जगग पर कर सकते हैं कोशिश करिए कि अपने last six months की spending पर नज़र डालिए ऐसा करने से आपको समझाएगा कि आपने फालतू का खर्च किस field में किया है हाला कि इससे आपको बुरा तो लगेगा लेकिन जब तक आपको ये पता नहीं चलेगा कि आप गलती कहां कर रहे हैं तब तक आप improvement कैसे करेंगे दूसरी चीज ध्यान दें कि आपकी income कितनी है और आप खर्च कितना कर रहे हैं मतलब आपके पास मन्त की शुरुआत में कितने पैसे होते हैं और उसके बाद पता करिए कि वो कौन-कौन से areas हैं जहां पर हर मन्त खर्चा होता ही है जैसे कि घर का rent, taxes, बच्चों की fees ये सब चीजे अगर आपका महीने का खर्च आपकी income से ज्यादा है तो आपको rethink करने की जरूरत है तीसे step में अपनी regular outgoing को analyze करें ऐसी चीजे जो ज़रूरी तो नहीं है लेकिन entertainment के लिए valuable है इसको analyze करें और उससे दूरी बनाएं जिसके बिना आप रह सकते हैं हाँ अगर थोड़ा बहुत extra खर्च हो रहा हो तो कोई problem नहीं है step 4 में अपने variable expenses पर नजर डालें वो खर्च जो हर महीने में बदलते रहते हैं हाला कि ये खर्च ज़रूरी होते हैं लेकिन इन पर पैसे save किये जा सकते हैं last step 5 देखें कि सब तरह की चीज़ें अनराइज करने के बाद क्या बचा है आप अपने बचे हुए पैसों को save कर सकते हैं या उस पर खर्च कर सकते हैं जो आपको पसंद हो हाला कि ये सब करने में थोड़ा time लगेगा लेकिन ये बहुत ज़रूरी है budgeting खराब नहीं है, economical life के बहुत फायदे हैं financial pressure के साथ struggle करना काफी hard है लेकिन कभी कभी ऐसी life जीना भी ज़रूरी है हमेशा याद रखी कि life is short आप अपने खर्चों को याद करके भी enjoy कर सकते हैं economical होने से शायद आप उन चीज़ों को appreciate कर पाएं जिनको आप पहले overlook कर देते थे सबसे पहले तो आपके दिमाग में ये सोच आना जरूरी है कि नई चीज़े खरीदने से happiness नहीं आती कोशिश करिए कि आप पुरानी चीज़ों में खुशी ढून पाएं अगर आपको कपड़े ही खरीदने हैं तो क्यों ना second hand shop पर जाकर खरीदें पैसे फालतु जगह पर खर्च करने से अच्छा क्यों ना आप उन पैसों की मदद से एक picnic प्लान करें या फिर museum जाएं ये सब चीज़ें entertainment भी देंगी और यहां पर पैसे भी कम खर्च होंगे और सबसे जरूरी बात इससे आपको satisfaction भी मिलेगा economical होकर life जीना काफी eco friendly भी होता है दो सबसे जरूरी चीज़ें जो आप कर सकते हैं पूरे world को save करने के लिए वो ये हैं कि air travel ना करें और meat ना खाए इन दोनों ही चीज़ों के बिना रहा जा सकता है और इनसान इस पर ही सबसे ज़्यादा खर्च करता है सबसे जरूरी चीज़ कभी भी पैसों की problem को चुपाएं नहीं जब आप अपने economic जीवन को सब के सामने रखते हैं तो लोग आपसे inspire होते हैं आखरी और सबसे जरूरी चीज़ खुद को materialism से दूर रखें जरूरी नहीं कि आप किसी को महंगा gift देकर ही इसाबित करें कि आप उसकी care करते हैं आप महंगे gift से ज़्यादा expensive चीज़ भी दे सकते हैं और वो है आपका कीमती time कुल मिलाकर ये जरूरी है कि आप खुद को अपनी financial problem की वज़ा माने लेकिन ये याद रखें कि सारी गलती सिर्फ आपकी ही नहीं है बहुत सारी चीज़ों की वज़े से ये होता है जब आप अपनी financial situation को control करने के काबिल हो जाएं तो वही सही समय है जब एक अच्छा goal आपकी help कर सकता है क्या करें? अपने finance को अच्छे से manage करने के लिए एक square paper लें और जब भी आप savings करें तो उस paper पर एक box को color कर दें जब आपको अपनी progress नजर के सामने दिखती रहेगी तो आपको एसास रहेगा कि आप अपने goals के कितने करीब हैं